covid-19 vaccine Covaxin के Human Trial की मंजूरी। नमस्कार, मेरा नाम सुभाष शेखर है और आप देख रहे हैं Local Khabar. एम्स की आचार समिति ने कोविड-19 के स्वदेश विकसित टीके कोवाक्सिन के Human Trial की शनिवार को इजाज़त दे दी। अब इसके लिए एम्स परीक्षण में स्वेच्छा से शामिल होने वाले इच्छुक स्वस्थ लोगों का सोमवार से Registration भी शुरू करेगा। कोवाक्सिन के मानव पर पहले और दूसरे चरण के परीक्षण के लिए भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ICMR ने दिल्ली स्थित एम्स सहित 12 संस्थानों का चयन किया है। पहले चरण में वैक्सीन का 375 लोगों पर ट्रायल किया जाएगा, जिसमें से ज़्यादातर 100 लोग एम्स से हो सकते हैं। एम्स में सेंटर फॉर कम्युनिटी मेडिसिन में प्रोफेसर डॉक्टर संजय राय ने बताया, एम्स की आचार समिति ने कोवाक्सिन का Human Trial शुरू करने की आज इजाज़त दे दी। इस परीक्षण में स्वस्थ लोगों को शामिल किया जाएगा जिन्हें कोई और रोग नहीं है, जो कोविड-19 से भी पीड़ित नहीं रहे हैं और जिनकी आयु 18 साल से ज़्यादा और 55 साल से कम है। उन्होंने बताया, कुछ लोग परीक्षण के लिए पहले से ही Registration करवा चुके हैं। अब हर व्यक्ति की जांच, सेहत आदि का आकलन करने का काम सोमवार 20 जुलाई से शुरू हो जाएगा, जिसके बाद ही टीके का परीक्षण किया जाएगा। परीक्षण में शामिल होने वाले इच्छुक लोग एम्स की वेबसाइट पर जाकर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बता दें कि कोवाक्सिन को हैदराबाद की bharat biotech, ICMR और राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान के साथ मिलकर विकसित किया गया है। इसके परीक्षण की स्वीकृति भारतीय औषधि महानियंत्रक DCGI ने हाल ही में दी है। इस वैक्सीन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान संस्थान ICMR और national institute of virology NIV के सहयोग से विकसित की गई है। वायरस के स्ट्रेन को पुणे स्थित NIV में आइसोलेट किया गया था और bharat biotech को भेजा गया था, जहां इस स्वदेशी वैक्सीन को विकसित किया गया। आप देखते रहिए Local Khabar.